शैक्षिक उद्देश्यों के लिए निम्नलिखित एनिमेशन में नग्नता और कंडोम के उपयोग की ग्राफिक छवियां शामिल हैं। दर्शक विवेक की सलाह दी जाती है। पुरुष कंडोम एक पतला आवरण होता है जिसे पुरुष गर्भावस्था को रोकने के लिए सेक्स के दौरान अपने खड़े लिंग पर पहन सकता है। कंडोम का उपयोग करने से एचआईवी या अन्य यौन संचारित रोगों, जिन्हें एसटीडी भी कहा जाता है, होने या फैलने का जोखिम भी कम हो सकता है। एक पुरुष का प्रजनन द्रव, जिसे वीर्य कहा जाता है, निम्नलिखित ग्रंथियों द्वारा निर्मित होता है: अंडकोश, जिसे वृषण भी कहा जाता है, वीर्य पुटिका और प्रोस्टेट ग्रंथि। एक पुरुष और एक महिला के बीच योनि सेक्स के दौरान वीर्य पुरुष के लिंग से निकलकर महिला की योनि में स्खलन नामक प्रक्रिया निकलता है। वीर्य में करोड़ों शुक्राणु होते हैं। योनि से वीर्य में शुक्राणु महिला के शरीर से अंडे तक जा सकते हैं और उसे निषेचित कर सकते हैं। अंडे का निषेचन मानव विकास की शुरुआत का प्रतीक है। कंडोम को प्लास्टिक या फॉइल पैकेज के अंदर सील कर दिया जाता है। लेटेक्स, पॉलीयूरेथेन या पॉलीआइसोप्रीन से बने कंडोम एचआईवी और एसटीडी से भी बचाते हैं। प्राकृतिक झिल्ली या लैम्बस्किन कंडोम एचआईवी या अन्य एसटीडी से सुरक्षा प्रदान नहीं करते हैं। यदि कंडोम का पैकेज खुला है, फटा हुआ है, सूखा हुआ है या उसकी समाप्ति तिथि निकल चुकी है तो उसका उपयोग न करें। गर्भावस्था या एसटीडी से बचाव के लिए लिंग को महिल की योनि के अंदर या बाहर किसी भी क्षेत्र को छूने से पहले कंडोम लगा लें। योनि गुदा या मुख मैथुन के दौरान पूरे समय एक नया कंडोम इस्तेमाल करना चाहिए। कंडोम का उपयोग करने के लिए उसे फटने से बचाने के लिए सावधानीपूर्वक उसके पैकेज से निकालें। कंडोम की नोक पर एक जलाशय या स्थान स्खलन के दौरान वीर्य एकत्र करता है। इसके अंदर की हवा को बाहर निकालने के लिए जलाशय या सिरे पर कम से कम आधा इंच की जगह को दबाएं। यदि लिंग खतना रहित है, जिसका अर्थ है कि उसमें अभी भी चमड़ी है, तो लिंग के सिर या ग्रंथियों को उजागर करने के लिए चमड़ी को पीछे खींचें। यदि लिंग का खतना किया जाता है तो ग्रंथियां पहले से ही उजागर हो जाती हैं क्योंकि चमड़ी हटा दी जाती है। टिप दबाते हुए कंडोम को ग्रंथियों के ऊपर रखें और इसे लिंग की पूरी लंबाई के साथ खोल दें। लेटेक्स कंडोम पर केवल पानी आधारित चिकनाई का उपयोग करें। तेल आधारित स्नेहक जैसे बेबी ऑयल, पेट्रोलियम जेली या लोशन लेटेक्स कंडोम को कमजोर कर सकते हैं और उनके टूटने का कारण बन सकते हैं। यदि कंडोम फट जाए या फट जाए तो किसी भी प्रकार का सेक्स जारी रखने से पहले फटे हुए कंडोम को हटा दें और उसके स्थान पर नया कंडोम लगा लें।
सेक्स बंद कर दें।
स्खलन के बाद कंडोम को लिंग के आधार पर तब पकड़ें जब वह अभी भी खड़ा हो और सावधानी से इसे योनि से बाहर निकालें ताकि वीर्य बाहर न गिरे। फिर कंडोम को निकालकर कूड़ेदान में फेंक दें।